मैं अब आमंत्रित कर रहा हूँ श्रद्धेय श्री विनीत कुमार जी आर्य से। आप आईआरएस अर्थात इंडियन रेवेन्यू सर्विस उपनिदेशक राष्ट्रीय कस्टम अकादमी से हैं और आप अपने विषय को पर्यावरण संकट और समाधान के रूप में रख रहे हैं।
थोड़ा ऊपर नहीं होगा? फिर तो यहीं रख। ॐ सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शांति शांति शांति। आदरणीय न्यायमूर्ति श्री सज्जन सिंह कोठारी, मंचासीन आदरणीय मंच, सभी विज्ञान के जिज्ञासुओं, मातृशक्ति, अभी डॉक्टर सत्यप्रकाश जी मेहरा ने पर्यावरण के जो ट्रेडिशनल जो हमारे पार्ट हैं उसके विषय में काफ़ी बातें कही और कैसे वो पर्यावरण के संरक्षण में उपयोगी हैं उस पर भी उन्होंने प्रकाश डाला। और जैसे कहा गया कि समय की सीमा है तो मेरे ज्ञान की भी सीमा है, उनके ज्ञान की सीमा नहीं थी, मेरे ज्ञान की सीमा है। कोई पीपीटी कोई स्लाइड नहीं है। पाँच छः बहुत ही कॉमन तरीके से और बहुत ही साधारण बातें कहूँगा, लेकिन उससे पहले जो मंत्र पढ़ा था उसके विषय में कुछ समय लेना चाहूँगा। साथ बढ़ें, सामर्थ्य को बढ़ावें, सब मिलकर चलें और किसका किसी से विद्वेष ना हो। विद्या अध्यापन हेतु बहुत महत्वपूर्ण मंत्र है। गुरु और शिष्य सभी लोग समाज के मिलकर ज्ञान को बढ़ावें और जब ज्ञान बढ़ेगा तो समस्याओं का समाधान भी मिलेगा। खैर, अब आते हैं आज, आज के विषय पर, पर्यावरण संकट एवं समाधान।
इससे पता लगता है कि तीन चीजें हैं, एक पर्यावरण है, एक उस पर कोई संकट भी है, और तीसरा है उसके समाधान की आवश्यकता भी है। तो हम सभी जानते हैं कि शब्द से भी स्पष्ट है कि हमारे चारों तरफ का जो आवरण है, परिआवरण, वो पर्यावरण है। इसमें जैविक चीजें भी हैं समस्त, और अजैविक घटक भी इसमें काम करते हैं। ये पर्यावरण हमारे लिए बड़ा आवश्यक है, क्योंकि वैसे तो बहुत पर्यावरण के कार्य हैं, लेकिन दो महत्वपूर्ण बिंदु मैं रखना चाहूंगा। पर्यावरण का मुख्य कार्य होता है पोषण, संरक्षण। पर्यावरण आपका पोषण करता है विभिन्न प्रकार से और आपकी रक्षा भी करता है, इसलिए आवश्यकता है। लेकिन अगर यही पर्यावरण आपका पोषण ना करके कुपोषण करने लगे और यही पर्यावरण आपका संरक्षण ना करके आपका भक्षण करने लगे, तो आप क्या कहेंगे? यही हो रहा है। पर्यावरण पोषण कैसे करता था? मैं ऊपर से शुरू हो जाता हूं। पानी की आवश्यकता बताई डॉक्टर साहब ने, अच्छी बात है। उससे पहले वायु की आवश्यकता है, लेकिन अगर वायु प्रदूषित है, आप सांस ले लो, वायु आपके अंदर कर दिया आपका भक्षण। कोई भी रोग हो सकता है, श्वास रोग हो सकते हैं, ऐसा खतरनाक रोग भी हो जाता है जिसका नाम भी लेना उचित नहीं है। वैसे वो बड़ा आजकल प्रचलित हो गया है घर घर में, लेकिन नाम ना ही ले तो अच्छा है, वो भी हो जाता है, कैंसर हो जाता है, ले लिया नाम। उसके बाद जल अगर प्रदूषित हो, शरीर में ले लिया तो क्या करेगा? पोषण करेगा, पोषण से ज्यादा भक्षण करेगा, और ना ले तो मरे। फिर भोजन, तीसरी आवश्यकता, प्रदूषित कर दिया आपने, क्या वो आपके शरीर को पोषण देगा? नहीं, बीमारी देगा। चौथी आवश्यकता आवास। कंक्रीट के ऐसे जंगल खड़े कर दिए कि बिना एसी के तो उस आवास में घुसा भी नहीं जाता। ये हालात हो गए हैं शहरों में कि अगर आपके आवास में एसी ना हो तो आप उसमें घुस नहीं सकते, आश्रय देना तो दूर की बात है। क्या बचा? वस्त्र। इतने केमिकल युक्त सिंथेटिक फाइबर से वस्त्र बनने लगे कि 10 प्रकार की तो एलर्जी हो जाओ।
बताइए, वायु से लेकर यहाँ तक किस बात की? तो जब ये पर्यावरण आपका पोषण ना करके कुपोषण करने लगे, रक्षण ना करके आपका भक्षण करने लगे, तो आपको आवश्यकता महसूस होती है कि भाई इस पर्यावरण को हमें बचाना है और कोई संकट पर्यावरण पे खड़ा हो गया है। तो थोड़ी सी बात पर्यावरण की कर लेते हैं। मैंने कहा पर्यावरण में जैविक घटक भी होते हैं, अजैविक घटक भी होते हैं। जैविक घटक में लेके विषाणु से जो सबसे छोटा है और वहेल मछली तक जो सबसे बड़ा है, प्रत्येक प्राणी का इस प्रकृति में एक निश्चित रोल है, एक निश्चित उसका दायित्व है। वो आपस में एक दूसरे से ऊर्जा के प्रवाह, जिसे हम फूड चैन, फूड वेब ये सब कहते हैं, से जुड़े हुए हैं और छोटी-छोटी इकाइयों में परिवर्तित होते हैं, जिन्हें हम इकोसिस्टम कहते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र। लेकिन हम क्या करते हैं कि जो प्रत्यक्ष से हमें लाभकारी दिखता है उसे तो हम बचा भी लेते हैं, नहीं तो अन्य जीव जंतुओं को अपने ही स्वार्थ के लिए नष्ट कर देते हैं। आपको पता है कड़ी बनी हुई है, चैन बनी हुई है, एक कड़ी तोड़ दो बीच में से चैन टूटी आएगी। यही हो रहा है। यही डॉक्टर साहब ने बताया कि बाघ की भी आवश्यकता है, गाय की आवश्यकता है, भैंस की भी आवश्यकता पड़ने लगी आजकल, तो बाघ की भी आवश्यकता है, उसका रोल समझने की आवश्यकता है। तो जब हम इन जैविक और अजैविक तत्वों में लेके वायु विभिन्न प्रकार की गैसों से मिट्टी तक सभी चीजें इस पर्यावरण में आ जाती हैं, लेकिन हमने छोड़ा किसे? किसी को नहीं। वायु प्रदूषित, जल प्रदूषित, मिट्टी प्रदूषित, भूमि प्रदूषित, भूमि से उत्पन्न अन्न प्रदूषित, रेडियो एक्टिव विकिरण, किरणें। इसके बाद ये तो हो गया भौतिक भाग। दिमाग प्रदूषित क्योंकि शरीर प्रदूषित हो गया, व्यवहार प्रदूषित क्योंकि दिमाग प्रदूषित हो गया, समाज प्रदूषित क्योंकि व्यवहार प्रदूषित हो गया, और सारी संस्कृति प्रदूषित क्योंकि संस्कृति के समाज तो हम ही हैं। और ये मैं अवैज्ञानिक बात नहीं कर रहा हूं, आप रात दिन रेडिएशन के संपर्क में रहिए, साइंटिफिक शोध है, आपका central nervous system excited state में रहेगा, हर समय आपका central nervous system high state में रहेगा, हर समय आप जरा जरा सी बात पे उत्तेजित हो जाएँगे। जरा जरा सी बात पे जब आप उत्तेजित होंगे और आपका नर्वस सिस्टम हाई स्टेज में रहेगा तो आपको बीपी की समस्या अपने आप आती जाएँगी। बताओ आ नहीं रही क्या? तो सब कुछ जुड़ा हुआ है। ये नहीं कि वायु प्रदूषण का सांस्कृतिक, सामाजिक, पारिवारिक, व्यवहारिक प्रदूषण से कोई संबंध नहीं है, पूरा पूरा संबंध है शुरू से आखिर तक।
वो तो हम कुछ खतरनाक पर्यावरण के संकटों से इसलिए ज़्यादा परिचित हैं कि उनके प्रभाव हमें एकदम दिख रहे हैं और उनसे हम डर जाते हैं। तो और कुछ मैं बताता हूँ, उससे पहले मैं एक प्रश्न बहुत छोटा सा करूँगा, क्योंकि मैं उतना ज्ञान मुझे नहीं है। मूल स्रोत क्या है? सूर्य। इसमें किसी को कोई संदेह? आपका जल हो, वायु हो, थल हो, पृथ्वी पे जो कुछ चल रहा है, चाहे चक्रीय प्रवाह हो, नॉन चक्रीय हो, फ़ूड चेन हो, फ़ूड वेब हो, कुछ भी हो, इकोसिस्टम हो, उसका मूल स्रोत सूर्य की ऊर्जा है पृथ्वी पे। अन्य ग्रहों की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, पृथ्वी पे ही रहूँगा, वहीं की बात करूँगा। सूर्य की ऊर्जा पृथ्वी पे आती है, उसे विभिन्न प्रकार के अणु परमाणु अवशोषित करते हैं, जिसकी जैसी बॉन्डिंग स्ट्रक्चर होती है वो उसी अनुपात में उस सूर्य के प्रकाश में आने वाली विभिन्न तरंगों में से अपने अनुकूल तरंगे जो उसकी ऊर्जा से और फ्रीक्वेंसी से मैच करती है उसे अवशोषित कर लेता है। और उनमें से कुछ को पौधे अवशोषित करते हैं, भोजन बनाते हैं, पौधों को छोटे जीव खाते हैं, बड़े जीव खाते हैं, एक चैन बन जाती है। अगर आप सूर्य की ऊर्जा के प्रवाह को पृथ्वी पे बाधित कर दें तो क्या हमारा पारिस्थितिकी तंत्र या पर्यावरण सुरक्षित रह पाएगा? बताइए, क्योंकि जो मूल स्रोत है आपने वही रोक दिया। यहीं से हमने शुरू किया। हमारे पर्यावरण में 22 से 30 किलोमीटर के मध्य एक परत होती है, ओजोन परत। ओजोन परत क्या करती है? सूर्य से आने वाली जो यूवीबी रेज है, यूवी रेज भी दो प्रकार की होती है, यूवीए यूवीबी, ऐसा वैज्ञानिकों ने उनकी वेवलेंथ के आधार पे बना दिया। यूवीबी रेज को वो अवशोषित कर लेती हैं और पृथ्वी पर नहीं आने देती। हमने ऐसे कुछ पदार्थ पैदा कर दिए अपने अंधाधुंध विकास की दौड़ के फलस्वरूप कि उन पदार्थों ने उस पृथ्वी से 22 से 30 किलोमीटर जो स्ट्रेटोस्फीयर बोलते हैं उसमें जो ओजोन की लेयर थी उससे क्रिया करके उसे नष्ट करना शुरू कर दिया। और वो इतनी कम कंसंट्रेशन में रह गई कि जो यूवीबी रेज पृथ्वी पे आने से वो रोकती थी, वे यूवीबी रेज पृथ्वी पे आने लगी। अब आप कहेंगे जी यूवीबी रेज पृथ्वी पे आ जाओ, हमें क्या फर्क पड़ रहा है? पचास प्रकार की रेज पृथ्वी पे रोज आ रही है, पड़ रहा है। ये दक्षिणी ध्रुव में एंटार्क्टिका रीजन में सबसे अधिक देखा गया और एंटार्क्टिका रीजन के लोगों में स्किन कैंसर की समस्याएँ सबसे अधिक है। आज से 30-35 साल पहले, मेरी आयु उससे अधिक नहीं है, लेकिन मैं बता देता हूँ, गाँव को छोड़ दीजिए, पाँच सात दस गाँव में साल दो साल में कोई एक कैंसर का मरीज आता था। आज दुख के साथ मैं कह रहा हूँ, हर गाँव में हर तीसरे चौथे घर में कोई ना कोई व्यक्ति कैंसर का मरीज है। विकिरण आ रही है, एक कारण नहीं है, बहुत कारण है, लेकिन मैं प्रभाव बता रहा हूं। कैटरेक्ट, भेंगिया, भेंगापन, हमारे जो छोटे छोटे जीव हैं, जलीय तंत्र का आधार हैं, वो नष्ट हो जाते हैं यूवीबी रेज से। एक्वेटिक इकोसिस्टम अफेक्ट हो गया। हमारे जो मटेरियल हैं उसे छोड़ दो, आपको जलीय जीवों की चिंता नहीं है, मत करो, लेकिन ये इतनी सुंदर बिल्डिंग तैयार करी है, खड़ी करके, ये 20 साल में गिरने लगेगी। रीजन ये है कि यूवीबी रेज कोरोजिव होती है नेचर में, पदार्थों का क्षरण करने वाली। तो एक छोटे से हमने अपने एसी के चक्कर में, और भी कई चीज़ों से गैस निकलती है, लेकिन मुख्य तौर पे रेफ्रिजरेटर और एसी से जो गैस निकलती है उससे ओजोन लेयर का नुकसान होता है। दूसरा हमारा बहुत महत्वपूर्ण जो आजकल पर्यावरण का संकट है, जिसे संकट बताया जाता है, वो है जलवायु परिवर्तन। जलवायु परिवर्तन एक बहुत बड़ी टर्म है, लेकिन मुख्य रूप से जो हमारी धरती का तापमान बढ़ रहा है सामान्य रूप से, उसे हम जलवायु परिवर्तन के अंतर्गत मान लेते हैं। उसके बहुत दुष्प्रभाव है। क्यों बढ़ रहा है? हमने बहुत सारी गैसों की वातावरण में इतनी ज़्यादा कंसंट्रेशन बढ़ा दी कि जो धरती से परावर्तित होकर आईआर तरंगे वापस जाती थी, वे इन्हें एब्जॉर्ब कर लेती हैं। और उससे क्या होता है कि धरती का टेम्परेचर जो आने, विकिरणों के आने और परावर्तित होने के द्वारा बैलेंस होता था, वो बैलेंस बिगड़ गया है। और बैलेंस बिगड़ने से धरती का तापमान बढ़ गया है। International panel, intergovernmental panel on climate change, IPCC, पूरे विश्व के देशों ने मिलकर पैनल बनाया। इसकी एक अभी लेटेस्ट रिपोर्ट आई है, 1.5 डिग्री रिपोर्ट का नाम है। उसमें उन्होंने वो दृश्य दिखाए हैं कि अगर इस धरती का तापमान सामान्य से 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड अधिक हो गया, जो कि हो भी सकता है, तो क्या-क्या दुष्प्रभाव होंगे। आप समझ भी नहीं सकते कौन-कौन डूबेगा और कौन रहेगा। ऐसी डरावनी भयावह वो रिपोर्ट है, कोई भी गूगल पे जाके पढ़ सकता है। ये भी एक पर्यावरण का संकट है। इस प्रकार मैं कितने छोटी-छोटी बातें, बड़ी-बड़ी बातें करूं। हम क्या करते हैं, हरित क्रांति आई, आवश्यकता थी, ऐसा बताया गया कि जनसंख्या तेजी से बढ़ी तो हमें उनके लिए भोजन की आवश्यकता थी, बहुत बढ़िया। और उस समय के वैज्ञानिकों ने प्रयत्न करके कुछ उपाय सुझाए जिसे हरित क्रांति संभव हो सकी, जिसमें हाइब्रिड वैरायटी के बीज, रोगों से बचाव के लिए विभिन्न प्रकार के पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स और उत्पादन बढ़ाने के लिए फर्टिलाइजर, केमिकल फर्टिलाइजर जो स्पीड से काम करते हैं, इन सब के फलस्वरूप उत्पादन बढ़ा। भारत की हरित क्रांति बड़ी सक्सेसफुल रही। उस समय के वैज्ञानिकों को साधुवाद, धन्यवाद। लेकिन कुछ ही वर्षों में हमें पता लग गया कि अगर अधूरे ज्ञान से कुछ करोगे तो परिणाम अधूरा क्या खतरनाक होगा। ग्रीन रिवॉल्यूशन की जो बेल्ट थी, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी, राजस्थान का कुछ भाग, पूरा पंजाब, जाके उनकी जमीन की हालत देख लीजिए। मैं खुद वेस्टर्न यूपी मुजफ्फरनगर से आता हूं। हमारे यहाँ एक पागलपन है किसानों में कि पड़ोसी यूरिया का एक कट्टा डालने जा रहा है खेत में तो मैं दो कट्टे डालूंगा, कहीं उसका गेहूं मेरे से जल्दी ना बढ़े आए। हालात ये है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास का जो बैलेंस था आपकी जमीन में बिगड़ गया, अंधी दौड़। अब हालात यह है कि पंजाब की आधे से ज्यादा जमीन इन पेस्टिसाइड्स और केमिकल्स के कारण बेकार है, और जमीन ही जमीन बेकार नहीं है, कैंसर के कारक है। पंजाब में इतने ज्यादा कैंसर के केस हैं, आप देख लीजिए उठा के। हरियाणा की वही हालत है, वेस्टर्न यूपी की वही हालत है। और केवल जमीन खराब हुई है ये बात नहीं है, इतना ज्यादा पानी का दोहन कर लिया हमने, इतना ज्यादा जल प्रयोग कर लिया कि भूगर्भ के जल का स्तर इन विशिष्ट जो ग्रीन रिवॉल्यूशन की बेल्ट थी। चलिए, वैज्ञानिक बड़े प्रयत्नशील होते हैं, मैं भी विज्ञान विषय से बहुत जुड़ा रहा, रिसर्च करने की इच्छा रही और हमेशा रहेगी। तो वैज्ञानिकों ने प्रयत्न करके कुछ समय पूर्व एक और सॉल्यूशन निकाला। बोले हम ऐसा काम करेंगे कि जमीन में कुछ डालने की जरूरत ही नहीं है, हम जेनेटिक परिवर्तन करेंगे, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। हम आपको ऐसी फसल देंगे जिसमें रोग लगेगा ही नहीं, हम उनके जीन्स में ऐसी परिवर्तन कर देंगे कि ना वो सड़ेगी ना रोग लगेगा, उसमें विटामिन मिनरल सब ज्यादा हो जाएंगे, फलों में बीज नहीं होंगे, उनका आकार बड़ा हो जाएगा। इन्हें कहते हैं genetically modified crops, GM crops. सबसे पहले जो मुख्य रूप से प्रयोग हुई कपास, कॉटन, उसमें एक बैक्टीरिया होता है बीटी, बेसिलस थ्यूरिनजेनेसिस, उसके विशेष जीन डाले गए। उसकी खासियत क्या थी बीटी कॉटन की, कि उसमें रोग बहुत कम लगता था। जब ये कॉटन पे बाल्स आती हैं तो उसमें रोग बहुत लग जाता था और किसानों को बड़ा नुकसान होता था। तो हमने एक सॉल्यूशन ले आए, बहुत अच्छा सॉल्यूशन है, लेकिन 10-15 साल भी नहीं हुए इस सॉल्यूशन को और हमें पता लगने लग गया कि ये तो फिर गलत ट्रैक पकड़ लिया। क्या गलत ट्रैक पकड़ लिया? उसके बहुत सारे दुष्प्रभाव हैं। जितने भी जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म हैं, जो भी जिस भी जीव को आप जीन्स के द्वारा परिवर्तित करोगे उसके बहुत सारे दुष्प्रभाव हैं। सबसे पहला दुष्प्रभाव, आपकी जो स्थानीय प्रजाति है वो कितनी भी उपयोगी क्यों ना हो, वो धीरे धीरे नष्ट हो जाएगी। दूसरा दुष्प्रभाव, जीन एस्केप करता है। ये जो मॉडिफाइड जीन होता है, इसकी एक जीन जंपिंग और जीन एस्केप दो कंसेप्ट हैं। ये आसपास के भी पर्यावरण तंत्र को बड़ा नुकसान पहुंचाएगा। तीसरा, इसके जो साइड इफेक्ट हैं आपके शरीर पे, वो अभी भी पूरे प्रेडिक्ट नहीं हो पाए हैं, लेकिन कुछ स्टडीज ने, कुछ अध्ययनों ने बताया है कि उनसे भी आपके शरीर में ऐसे परिवर्तन हो सकते हैं जिससे आपको भारी हानि हो सकती है। चौथा, किसान मजबूर हो जाएगा, क्योंकि ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं इसमें बीज से आप आगे फसल पैदा नहीं कर सकते, क्योंकि टर्मिनेटर जीन की कंसेप्ट है इनमें। आपको हर साल बीज उसी कंपनी से खरीदने होंगे जिस कंपनी ने उस जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स का पेटेंट लिया है। तो पर्यावरण संकट की मैं बात करता रहूँगा और दुनिया भर के संकट पर्यावरण पे हमने खड़े कर रखे हैं। इतने तो मैंने गिना दिए, और अगर टाइम अनुमति देता तो इतने, इससे दुगने तिगने और गिना दूँगा यहीं खड़े खड़े। आगे आने वाले भी संकट हैं, लेकिन चलिए बात समाधान की कर लेते हैं। मान गए आप लोग कि संकट है? नहीं मानने हो तो और मनवाएँ। मान गए, ठीक है। पर्यावरण के संकट की जब हमने मान ली तो समाधान करना हमारा दायित्व है। संकट का एक मैं मूल कारण कहता चलूं। हम लोग कहते हैं चार वेद, उसमें विज्ञान, वेदों में सारा विज्ञान है। मैं कहता हूं वेदों में जो कुछ है वो विज्ञान ही है, लेकिन सारा विज्ञान वेदों में है ऐसा मैं नहीं मानता। वेदों में जो है वो सब विज्ञान है, लेकिन हो सकता है वेद से बाहर भी विज्ञान हो, क्योंकि वे, वेदों में उतना ही विज्ञान है जितना उस समय चार ऋषियों ने ग्रहण किया इस सृष्टि के आरंभ में, और जितना विज्ञान मनुष्य मात्र के लिए परमात्मा को उपयोगी लगा। लेकिन विज्ञान और भी है परमात्मा का, लेकिन मैं ये मान के चलता हूँ कि वेदों में जो कुछ है वो सब विज्ञान है।
तो हम एक छोटी सी बात वेद की मान लें, एक बात। स्वामी जी ने आज प्रातःकाल यज्ञ कराया, संकल्प करवाया, ओम तत्सत ब्रह्मणे करके, और अंत में इन्होंने बोला पर्यावरण शोधनाय। इसका मतलब कहीं ना कहीं हमारी संस्कृति में माना जाता है कि यज्ञ पर्यावरण शोधन का एक साधन है, क्योंकि इन्होंने बोला पर्यावरण शोधना यज्ञ करता है। तो एक बात हम वेद की मान लें, या तो ये मान लें कि यज्ञ पर्यावरण शोधना ही नहीं मानते, मत मानो। आप यज्ञ को ही मत मानो। वेद एक बात और कहता है, पूरा मंत्र है, लेकिन उसमें एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, माँ ग्रध, ग्रधपन मत करो, तेन तेग तेग तेन भुंजिता, जो कुछ मिल रहा है भोग करो, लेकिन त्याग भाव से। आजकल क्या हो रहा है, ग्रधपन हो रहा है। घर में चार आदमी हैं, एक गाड़ी में चल सकते हैं, पर्याप्त है। चार गाड़ियाँ खरीद रहे हैं, क्यों? पड़ोसी ने तीन खरीद रखी है, उससे ऊपर जाना है। ये ग्रधपन है। वेद ने कहा मां ग्रध नहीं मान दे, तेन तेक तेन भुंजीता नहीं मान दे। शांति पाठ हम पढ़ते हैं रोज, ओम ध्यो शांति, अंतरिक्षम शांति, पृथ्वी शांति, राप शांति, वनस्पति। इसका क्या मतलब है कि हमारी संस्कृति में वो विज्ञान है जो इन सभी तत्वों को शांत और सौम्य साम्य रूप में रख सकता है। नहीं मान ले। वैज्ञानिकों की मानोगे? अब वैज्ञानिकों की मनवाता हूं। एक प्रश्न सभी सज्जनों से यह है कि ये जो पर्यावरण की समस्या है वो क्षेत्रीय है, राष्ट्रीय है या अंतर्राष्ट्रीय है या वैश्विक है? वैश्विक समस्या है, पूरे विश्व की समस्या है, इसमें तो किसी को कोई संदेह नहीं। तो समाधान कैसा होना चाहिए? क्षेत्रीय समाधान से काम थोड़ा ही चलेगा कि मैंने अपने यहाँ की हवा शुद्ध कर ली, हवा तो जब जब वायु चलेगी तो दूसरी जगह की भी आ जाएगी। समाधान भी वैश्विक, और वैश्विक समाधान कौन कौन सा होगा? जो पूरे विश्व को समान रूप से उपलब्ध हो, जिसमें किसी धर्म का, किसी क्षेत्र का, किसी रीजन का विरोध ना हो। तो हम, मैं पाँच मिनट अगली लेता जाऊं कि अभी जो समाधान दिए जा रहे हैं वो क्या वैश्विक हैं या नहीं।
अभी जो समाधान दिए जा रहे हैं वो क्या वैश्विक हैं? बता देता हूँ। आजकल पर्यावरण के संकट के समाधान बताता हूँ मैं, और उनकी उत-, प्रभाव उत्पादकता भी बताता हूँ, कितने इफेक्टिव हैं वो। क्लोरोफ्लोरोकार्बन रेफ्रिजरेंट में यूज होता था 1990 के दशक में। हमें पता लगा कि इससे ओजोन की परत प्रभावित होती है। वैज्ञानिकों ने शोध किए, प्रयत्न किए और उन्होंने कहा कि भाई हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन यूज करने लगो, ये ओजोन परत को कम नुकसान पहुंचाते हैं। करने लगे। हमने उन्नीस सौ पचानवे से लेके सीएफसी सारे हटा दिए, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और एचसीएफसी ले आए। वैज्ञानिक कह रहे थे, हमने मान लिया, हमें क्या दिक्कत थी। एचसीएफसी यूज करने के 10 साल के अंदर ही वैज्ञानिकों ने कहा कि नहीं, एचसीएफसी का भी जो ओजोन लेयर डिप्लीटिंग पोटेंशियल है वो बहुत है, तो आप लोग एचएफसी यूज कीजिए, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। उन्नीस सौ, वो 2000 के बाद जितने रेफ्रिजरेटिंग टेक्नोलॉजी आई उसमें एचएफसी यूज किया, हमने मान लिया, साइंस ने कहा हमने मान लिया, हम साइंस के आदमी हैं। लेकिन हुआ क्या है, 2011 में वही साइंस हमें बताता है कि भाई ये तो गड़बड़ हो गई। बोला क्या? बोला ये एचएफसी से ओजोन लेयर तो बच रही है, लेकिन ये तो ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज्यादा करता है, इसका ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, ओजोन डिप्लीटिंग पोटेंशियल तो कम है। मैंने कहा ये क्या बात हुई भाई, एक चीज का आप सॉल्यूशन दे रहे हैं और साथ में दूसरा साइड इफेक्ट। अब वो कह रहे हैं कि एचएफसी भी बंद करना है हमें, एचएफओ हाइड्रोफ्लोरोओलिफिन्स, इनसे हम रेफ्रिजरेटर चलाएंगे। मैं ये नहीं कह रहा ये साइंटिस्टों की मेहनत है, लेकिन उनके जो सॉल्यूशन है उनकी आप प्रभावकता देखिए, इफेक्टिवनेस देखिए, कितने प्रभावी सॉल्यूशन है कि पाँच सात दस साल में सॉल्यूशन खत्म। जैसे मैंने उसका उदाहरण दिया था जो हमने हरित क्रांति लाए थे, ऐसा ये है। और सॉल्यूशन बताता हूं, आजकल क्या हो रहा है, नैनो टेक्नोलॉजी का जमाना है। फोटोन लेवल पे और क्वांटम लेवल पे थोड़ा सा परिवर्तन कर दो एनर्जी लेवल में, तो गुणों में चमत्कारिक परिवर्तन हो जाते हैं पदार्थ के, और उसकी प्रभाव उत्पादकता कई हजार गुना बढ़ जाती है। तो आजकल वैज्ञानिकों ने क्या किया, नैनो फिल्टर एयर पोल्यूशन के लिए, नैनो फिल्टर वाटर पोल्यूशन के लिए। लेकिन क्या ये सही तरीका है? बीमारी अगर मेरे है, मुझे तेजाब बन रहा है, तो क्या रेंटिडीन खाते रहना सही तरीका है या उस तेजाब के कारण का उपचार करना सही तरीका है? कारण का उपचार करना चाहिए।
हम क्या कर रहे हैं, लोकल लेवल पे, लोकल लेवल पे जो सॉल्यूशन मिल रहे हैं वो अप्लाई कर रहे हैं, कारण का उपचार नहीं कर रहे हैं। ये सब हो क्यों रहा है? साइंटिस्टों की मेहनत में कहीं कोई कमी नहीं है, वो तो लोग ऋषि मुनियों की तरह मेहनत कर रहे हैं, लेकिन ये सब हो क्यों रहा है? कहीं तो कमी है कि हमें एक चीज लावें उसका दूसरा साइड इफेक्ट निकल जा। उसका एक रीजन है कि ना तो हमारी दृष्टि वैश्विक है, ना हमारा ज्ञान वैश्विक है, ना हमारी बुद्धि निर्भ्रांत है, और ना हम निर्लोभ वे से तरीके से काम करते हैं। बहुत सारे वैज्ञानिक काम करते हैं, अच्छी मेहनत करते हैं, लेकिन किसके लिए? कंपनियों के लिए। उत्पाद कौन बेचेगा उनका? कंपनी। हुआ ना लोभ। रिसर्च बदल दी जाती हैं, खुले मन से कह रहा हूं, आंकड़ों में हेरफेर कर दिए जाते हैं कंपनियों के द्वारा। वैज्ञानिक की मेहनत का दोष नहीं है, दोष जिसके लिए वो काम कर रहा है उसका है। रिपोर्ट छपी उन्नीस, रिपोर्ट आंकड़े आए 1960 में कि ओजोन लेयर को नुकसान पहुंचा, और छपने दिए उन्नीस सौ उनासी में, जब यूएस की कंपनियों ने पुरानी रेफ्रिजरेशन टेक्निक्स की अल्टरनेटिव टेक्निक्स ढूंढ ली। इसलिए अब हम आते हैं सॉल्यूशन की तरफ। सॉल्यूशन है वैश्विक ज्ञान, और वैश्विक ज्ञान वेद का ज्ञान है, और वेद का ज्ञान वैश्विक ज्ञान है। इसका मेरे पास एक ही प्रमाण है। वेद कहता है मनुर्भाव, मानव की बात करता है, हिंदू की, मुसलमान की, सिख की, ईसाई की, भारतीय की, ब्रिटिश की, किसी की बात नहीं करता, मानव मात्र की बात करता है। और जो मानव मात्र की बात करता है वो वैश्विक दृष्टि है, और जो वैश्विक दृष्टि है वो वैश्विक समाधान दे के रहेगी। कैसे हो जाएगा वो भी शॉर्ट में इशारा कर रहा हूं, आप सब समझदार हैं। कारण है ग्रधपन, कारण है हमारी अत्यधिक भोग की प्रवृत्ति, कारण है हमारा अंधाधुंध नगरीकरण, कारण है हमारा अंधाधुंध सुविधाएं जुटाना जिनकी आवश्यकता भी नहीं है। वेद साफ-साफ कह रहा है कि रहो कैसे, पंचयज करते हुए, गरजपन ना करते हुए, यो, योग रीति से रहो। जब आप रहोगे इतने ज्यादा संतुष्ट तरीके से, इतने कम गरजपन के साथ, इतने कम संसाधनों में, आवश्यकता हेतु जो संसाधन है, तो एक तो जो मूल कारण है अंधाधुंध भोग की प्रवृत्ति, वो कम हो जाएगी। दूसरा, जो जो तत्व दूषित हो गए हैं उनका सॉल्यूशन होना चाहिए। सॉल्यूशन मैं ये बताता हूँ कि हर रिएक्शन रिवर्सिबल हो सकती है। कई साइंटिस्ट कहेंगे कि कुछ रिएक्शन रिवर्सिबल नहीं है, बहुत सारी रिएक्शन रिवर्सिबल नहीं है, मैं भी मानता हूँ, लेकिन एक दी गई परिस्थितियों में अगर temperature conditions, pressure conditions, density conditions और साथ में जो उसके रिएक्टेंट है उनकी कंडीशंस चेंज कर दी जाए तो हर रिएक्शन रिवर्सिबल है। इरिवर्सिबल रिएक्शन तभी होती है जब एक विशेष परिस्थिति में जो उत्पाद बने हैं वो वहाँ से निकल जाते हैं। मेरा यह स्पष्ट मानना है कि अगर हम वेद के विज्ञान को थोड़ा सा समझें, खासतौर से भी यज्ञ के विज्ञान को थोड़ा सा समझें, तो बहुत कुछ हानि को रोका जा सकता है। कैसे समझना पड़ेगा? यज्ञ में तीन महत्वपूर्ण चीजें हैं। एक मंत्र, मंत्र वाइब्रेशन है, ध्वनि है, छंद है, और आचार्य जी ने तो अपने ग्रंथ में पूरा विज्ञान लिखा है, ओम से लेके और नीचे तक सभी वृत्तियों का, सभी प्राणों का, सभी छंदों का क्या विज्ञान है। लेकिन मैं बताता हूं, वाइब्रेशन तो आप मान ही लोगे, साउंड तो मान ही लोगे, साउंड है तो एनर्जी है। एक तो मंत्रों के विज्ञान को जानो कि किस साउंड का, किस वाइब्रेशन का एनवायरनमेंट पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है, कितना पड़ रहा है, कितनी दूर तक पड़ रहा है, एक व्यक्ति का उच्चारण का कितना पड़ रहा है, सामूहिक उच्चारण का कितना पड़ रहा है, एक चीज। दूसरे, जो आप द्रव्य यज्ञ में डालते हो उनकी वैज्ञानिकता भी थोड़ा जाँच लो। कफ प्रकृति के व्यक्ति को कफवर्धक पदार्थों की आहुति वाले यज्ञ के सामने बैठा दोगे तो कोई यज्ञ लाभ नहीं करेगा। किसके लिए यज्ञ कर रहे हो, किस वातावरण में यज्ञ कर रहे हो, उसके अनुकूल सामग्रियों का चयन करो। क्या दिक्कत है? साइंटिस्टों से भी यही अनुरोध है कि कम से कम आप देखो तो कि इस यज्ञ में बन क्या रहा है। स्वामी जी कह रहे हैं कि यज्ञ से पर्यावरण का शोधन होता है, मैं तो नहीं मानता, लेकिन मैं नहीं मानता तो ये मेरा कर्तव्य है कि मैं देखूँ कि क्या बन रहा है। इंस्ट्रूमेंट आपके पास है, टेक्निक आपके पास है, इतनी विकसित टेक्निक हो गई है कि आप कंटिन्यूअस 48 से 72 घंटे तक बने हुए सारे केमिकल पदार्थों का एनालिसिस कर सकते हो। किसने रोका? जो सामग्री वेद में लिखी वो लाओ, जो विधि वेद में लिखी करो, पूरे पर्यावरण की रीडिंग लो, देखो कि लाभ हो रहा है या नहीं हो रहा है।
लेकिन नहीं करेंगे। कारण, दो आदमी लठ लिए खड़े हैं, एक वैज्ञानिक आधुनिक जो ये मानते हैं कि ये सब फालतू की चीजें हैं, दूसरे हमारे वेदों के विज्ञान, वो दूसरी साइड में लठ लिए खड़े हैं, वो कह रहे हैं इन्हें कुछ नहीं पता, जब हमने कह दिया कि यज से शोधन हो तो हो। मैं ये कह रहा हूं दोनों बीच में आ जाओ, यज वाला यज करो, वैज्ञानिक उसका परीक्षण करो। वो लोग आपको सुने बिना खारिज कर रहे हैं, वेदों वाले लोग वैज्ञानिकों को सुने बिना ही खारिज कर रहे हैं, ये गलत बात है, ये सत्य बात नहीं है। लेकिन आप भी वेद के विज्ञान को बिना परीक्षण किए खारिज कर रहे हैं, ये भी सत्य बात नहीं है, ये भी असत्य बात है। आप कीजिए परीक्षण, आप पूरा परीक्षण करके बताइए कि यज से पर्यावरण का शोधन नहीं होता। आप परीक्षण के साथ आइए, हम मान लेंगे। आए लोग परीक्षण के साथ आए, Germany, Poland, Holland, Peru, US, पांच छह कंट्री के साइंटिस्ट के रिसर्च पेपर तो ऑनलाइन अवेलेबल हैं, और सबने ये नहीं कहा कि यज से सारी चीज सही हो जाएंगी। जो जो उन्हें मिला वो वो उन्होंने कहा। भारत में भी एक फर्ग्यूसन कॉलेज है पुणे का, बड़ा प्रचलित है बड़े समय से, उसमें कुछ साइंटिस्ट यज पे काफी कार्य कर रहे हैं, उनके रिसर्च पेपर पब्लिश हैं। मैं यहाँ नाम बता के जा रहा हूं, आप सब ढूंढ सकते हैं। उन्होंने जो परीक्षण किया उसमें क्या पता लगा, उन्होंने बहुत ज्यादा काम नहीं कर पाए, वो पता नहीं उनके पास संसाधन नहीं थे या उस प्रकार वो सोच नहीं पाए, लेकिन तीन चीजें उन्होंने बता दी कि अग्निहोत्र करोगे आप तो एक तो सल्फर के जो यौगिक हैं उनकी कंसंट्रेशन कम होती है, सोक्स बोलते हैं, SO2 और SO3। Nitrogen के यौगिकों की कंसंट्रेशन कम यज से नहीं हुई उनके परीक्षण में, बढ़ गई बल्कि, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं बढ़ी, और जैसे ही अग्निहोत्र खत्म हुआ वो सामान्य लेवल पे आ गई। और बैक्टीरियोलॉजिकल जो उन्होंने टेस्ट किया, जिसे एमपीएन नंबर से हम देखते हैं, मोस्ट प्रोबेबल नंबर काउंट करते हैं प्लेट्स में, उसकी संख्या छह, एक बटे छह रह गई। और यज अग्निहोत्र के 16 घंटे बाद तक ये स्थिति बनी रही। और ऋषि दयानंद ने क्या कहा है कि सुबह का अग्निहोत्र शाम तक और शाम का अग्निहोत्र सुबह तक घर वातावरण को मुक्त रखता है। तो क्या गलत कहा उन्होंने? अब बात यह है कि क्या सभी समस्याओं का समाधान संभव है? मैं कह रहा हूं हां। कैसे, वो भी मैं बता देता हूं। हम अभी दो भागों पे बात करी, तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण बिंदु यज के संदर्भ में है, जिसे हम आजकल भूल भी जाते हैं और मिस भी करते हैं, वो है अग्निहोत्र का समय।
सूर्य उदय और सूर्य अस्त के समय अग्निहोत्र होता है। सूर्य अगर अस्त हो गया उसके बाद अग्निहोत्र करेगा ना तो कोई विधान है और ना लाभ। और सूर्य उदय से पूर्व भी अग्निहोत्र करने का ना कहीं विधान है और ना लाभ। रीजन क्या है? जब सूर्य उगता उगता है, जब सूर्य उदय होता है उस समय आईआर रेडिएशन की प्रधानता होती है, क्योंकि रिफ्लेक्शन मैकेनिज्म ऐसी है एटमॉस्फेयर की। सॉरी, ये जो रेड रेड वाला पार्ट होता है, सॉरी आईआर रेडिएशन बोलते हैं, रेड रेडिएशन, उस उसकी वजह से वो प्रकीर्ण होकर हम तक आती है, बाकी पार्ट हम तक नहीं आता, इसलिए सूरज लाल दिखता है। लाल रेडिएशन की रेड कलर की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो सबसे अधिक होती है और उसकी एनर्जी सबसे कम सातों कलर में होती है। उस समय फ्री रेडिकल नहीं बना पाता क्योंकि एनर्जी सबसे कम है और वेवलेंथ सबसे अधिक है। सुबह के समय एटमॉस्फेयर में फ्री रेडिकल की संख्या सबसे कम होती है। उस समय जो आप बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम पे अग्निहोत्र करोगे तो उस समय जो थर्मोकाइनेटिक रिएक्शंस होंगी, वो लाल भाग जो प्रकाश का है, red part of our visible light and this impact of molecules, क्या स्टडी किया आपने? नहीं किया। वो स्टडी कीजिए। उसके बाद एक एक शब्द का जो प्रभाव पड़ता है इस पूरे वातावरण पे, वो स्टडी कीजिए। मैं ओम बोल रहा हूं उसका क्या प्रभाव है वो स्टडी कीजिए। मैं ओम नहीं बोल रहा हूं, भूर बोल रहा हूं, उसका क्या प्रभाव है वो स्टडी कीजिए। किसने रोका है? आपने कोई भी पश्चिम से आया ज्ञान उसके सत्यापन में रिसर्च करते करते अपनी जिंदगी खपा दी। मैं कह रहा हूं 10-20 साल हमारे ज्ञान पे भी करके देख लो, उसके बाद नहीं आपको आपका प्रमाण उल्टा आता है, आप रिजेक्ट करो, लेकिन बिना प्रमाण के रिजेक्ट नहीं करो। तो मेरा समाधान यही है कि यज पे शोध करो, यज के विभिन्न वैज्ञानिक पहलुओं पे काम करो, केमिकल पे काम करो, फिजिकल पे काम करो, वाइब्रेशनल पे काम करो, साउंड पे काम करो, और जो मैंने थर्मोकाइनेटिक बताई है टाइमिंग ऑफ अग्निहोत्र, उस पे काम करो, क्योंकि ये टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये जो लाल रंग का प्रकाश आता है ये सुबह शाम आता है, क्योंकि उस समय एंगल ऐसा होता है कि ये प्रकीर्ण होकर पृथ्वी पे आ जाता है और बाकी उस समय नहीं आते हैं। और इसमें सबसे कम एनर्जी होती है सातों कलर में से, क्योंकि इसकी जो वेवलेंथ होती है वो सबसे अधिक होती है, उसकी वेवलेंथ सबसे अधिक होती है। मुझे उतना ही बेसिक बताने के लिए मैं था। औषधियों के रूप में आप यज का बहुत अच्छा प्रयोग कर सकते हैं, वो मैंने किया हुआ है, उसका मैं प्रमाण बता देता हूँ। पिछले साल मेरी एकेडमी में स्वाइन फ्लू पहला, इतना बुरा आलम था कि अखबारों में रोज आ रहा है, सबने टीके लगवा लिए, फ्लू लगवा लिए। मैंने कुछ औषधियों का प्रयोग करके यज किया और हमारे घर में दोनों समय यज होता है, खूब यज किया, उसमें गिलोय, नीम, तुलसी, गूगल, इन औषधियों का आप प्रयोग करके यज कीजिए। स्वाइन फ्लू मुझे छोड़ के सबके था ना, मैंने अपने अपने माता पिता के, अपने अपनी पत्नी के, अपने तीन साल के बच्चे के, किसी के कोई वैक्सीन, कोई मेडिसिन नहीं डलवाई। दूसरा, आप डिप्रेशन में रहते हैं, आप तनाव में रहते हैं, टेंशन की ज़िंदगी जीते हैं। मैं आपको दो चार चीज़ें बहुत छोटी सी बताता हूँ। यज विशेष सामग्री निर्मित कीजिए जिसमें आप ब्राह्मी, शंखपुष्पी, नागरमोथा, गूगल और अगर गर्मी का मौसम है तो श्वेत चंदन, इस प्रकार से आप एक औषधि बनाइए, यज कीजिए। लेकिन यज में तीन चीजें होनी चाहिए। ये जो यज में हम अंधाधुंध आहुति दे के धुआँ उत्पन्न करते हैं, बड़ा हानिकारक है, कार्बन पार्टिकल बनते हैं उससे। यज में अनुपात क्या हो, घी का, सामग्री का और समिधा का, ये बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए। समिधा गीली नहीं होनी चाहिए, नहीं तो फिर वही धुआँ होगा और फिर वही नुकसान होगा। ऐसा नहीं है कि कैसा भी यज कर दो और उसका लाभ हो जाएगा, ये गलत बात है। किसी भी यज का लाभ नहीं होता, विधि पूर्वक किए हुए यज का लाभ होता है। और आखिरी दो लाइनें मैं कहता हूं, यज और वेद विज्ञान वैश्विक है, तो हमें इसे वैश्विक बनाने का प्रयास करना चाहिए और इसकी वैज्ञानिकता सिद्ध करके ही हम इसे वैश्विक बना सकते हैं। ये हम नहीं कह सकते कि अगर मैं भारतीय पहनावा पहनूंगा तभी यह लाभ करेगा। अगर मैंने घी डाल दिया अग्नि में, उसकी रिएक्शन पे इस बात का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा कि मैंने वो किस परिधान को पहन के डाला है। हाँ, करने वाले की वृत्ति, करने वाले की आध्यात्मिकता पे प्रभाव हो सकता है, लेकिन यज की केमिस्ट्री पे इस बात का कोई प्रभाव नहीं है कि उसे पश्चिम का वैज्ञानिक, पश्चिम के जो वैज्ञानिक यज पे शोध कर रहे हैं वो तो पैंट शर्ट में और टी शर्ट में आहुति दे रहे हैं। तो हमें थोड़ा सा इस विषय पर भी सोचना चाहिए कि यज एक यज होता है जो आध्यात्मिक दृष्टि से किया जाए, अच्छी बात है, उसमें आप भारतीय पहनावा पहनिए, अच्छी बात है। लेकिन यज तो भेषज्य यज भी होते हैं जो मेडिसिनल दृष्टि से किए जाते हैं। यज तो वो भी है जो पर्यावरण के शोधन हेतु विशेष तौर से किए जाते हैं।
अगर हम पहनावे को यज से जोड़ देंगे तो सबसे बड़ा नुकसान ये हो जाएगा कि लोग कह देंगे जी कहाँ का वैश्विक, हमारे देश में तो पहनावा, हमारा गर्म देश है, धोती कुर्ता हमारा स्वाभाविक पहनावा होना चाहिए, लेकिन अंग्रेजों का तो ठंडा देश है, वो धोती कुर्ता कैसे पहन लेंगे, तो क्या वो यज ना करें? तो इसलिए हमें यज की वैज्ञानिकता और उसकी वैश्विकता को सिद्ध करके पर्यावरण की समस्याओं की ओर जाना चाहिए। बातें बहुत हैं, संकेत हो सकता है इतने समय में, जितने संकेत मैं कर सकता था कि ये एक दो चीजें कुछ गलत हो गई हो या संकेत में बोल दी हो तो उसके लिए माफी चाहूंगा। अंत में जाते जाते फिर वही वेद की बात करके जाऊंगा। मागरद आप नहीं मानते, तेन तेक तेन भुंजिता नहीं मानते, शांति पाठ में छिपे विज्ञान को नहीं मानते, गायत्री मंत्र को मान लो। गायत्री मंत्र में समस्त विज्ञान छिपा पड़ा है और इतना विज्ञान तक छिपा पड़ा है, आप कहेंगे कि मैं यहाँ आके एक वो बोलते हैं ना देसी भाषा में फेंक के चला गया। मैं आपको श्योर बता रहा हूँ, विज्ञान का आदमी रहा हूँ, इतना विज्ञान छिपा हुआ है कि एक व्यक्ति गायत्री मंत्र के विज्ञान को सिद्ध करके पूरे ब्रह्मांड को कंट्रोल कर सकता है। लेकिन करो भैया, करके देखो। और तीन चीजें चाहिएंगी, लेकिन एक तो स्वार्थ भाव नहीं होना चाहिए, दूसरा सात्विक चित्त होना चाहिए, क्योंकि साफ पानी में ही अपना चेहरा दिखेगा, पानी में गंदगी घुली हुई है कुछ नहीं दिखेगा, चाहे आंख बंद करे बैठे रहो सौ साल। सात्विक चित्त चाहिए, निस्वार्थ आपका लक्ष्य होना चाहिए और असीम धैर्य चाहिए। और साइंटिस्ट लोगों को तो बताने की आवश्यकता नहीं, उनमें तो धैर्य की कमी होती ही नहीं है, हम में कमी है। तीन दिन हम किसी विज्ञान पे काम करके वेद के हम चौथे दिन रिजेक्ट कर देते हैं, कुछ नहीं रखा है सवन पवन में। यज भी भूल जाते हैं, देव यज अग्निहोत्र कहना तो दूर, क्या बोल लेंगे, कुछ नहीं रखा है सवन पवन में। तीन दिन में मैं सत्रह साल से कर रहा हूं, मुझे अभी तक पूरा विज्ञान समझ में नहीं आया, लेकिन आज भी मुझे उतना ही उत्साह होता है प्रतिदिन सुबह को और शाम को जितना सत्रह साल पहले था। क्योंकि जब हमने वर्षों वर्षों उस विज्ञान को समझने में लगा दिए जो हर दस साल में बदल जा, तो क्या हम कुछ समय ऐसे विज्ञान को नहीं दे सकते जिसे हमारे ऋषि मुनि कह रहे हैं कि एक अरब छियानवे करोड़ और आठ लाख तिरपन हजार और कुछ सौ वर्ष, इतना पुराना इस सृष्टि का, इससे पहले सृष्टि की बात, इतने पुराने विज्ञान पे इतना भरोसा कर लो, और जब तक वैज्ञानिक प्रमाण नहीं आते तब तक इंतजार में मत बैठोगे, जब वैज्ञानिक प्रमाण आएंगे मैं तब करने लगूंगा। अगर इससे एक परसेंट भी लाभ दिख रहा है तो आज से करना शुरू कर दो, ठीक है। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। इति ओम सम।